Hi guys, my name is Chandra Shekhar Barola और मेरा नंबर है nine eight double nine one two three double zero eight. तो हम पढ़ रहे थे alternative methodologies of software development और uh, इसमें हमने अब हम पढ़ेंगे agile development. Agile development agile है यानी एडेप्टिव है, यानी जहां कोई और सिचुएशन uh, नहीं फिट होती है वहां Agile Development होता है। वो नॉन ट्रेडिशनल है। जो अभी तक मेथड्स बताई, हर एक मेथड्स का एक पर्टिकुलर रीजन है। सिस्टम डेवलपमेंट लाइफ साइकिल की एक ब्यूरोक्रेटिक मेथड है, सीक्वेंशियल मेथड है, स्ट्रक्चर्ड मेथड है, स्टेजेस हैं, हर स्टेजेस थॉरो है और एक ब्यूरोक्रेटिक सिस्टम डेवलपमेंट है। मतलब बहुत बड़ी बड़ी कंपनी जहां बहुत सारे सॉफ्टवेयर्स बन रहे हैं या बहुत कॉम्प्लेक्स सॉफ्टवेयर बनाना है, वहां एस डी एल सी का यूज़ होता है। डाटा ओरिएंटेड सिस्टम डेवलपमेंट जहां डेटा बहुत ज़्यादा है और डेटा को हमें प्रोसेस नहीं करना है, प्रोसेस ओरिएंटेड सिस्टम नहीं बनाना है, डेटा ओरिएंटेड सिस्टम चाहिए हमें, वहाँ डेटा सिस्टम ओरिएंटेड डेवलपमेंट हो जाएगा। जहाँ ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड मेथोडोलॉजी यूज़ की जाती है वहाँ object oriented system development use किया जाता है। तो हर एक सिस्टम के पीछे एक रीज़न है, हर एक सिस्टम के पीछे कारण है, लेकिन Agile Development एडेप्टिव डेवलपमेंट है, क्रिएटिव है। उसमें हमें पता नहीं है कि हम किस तरीके से आगे बढ़ेंगे। हम एक लेवल तक आगे बढ़ते हैं, उसको इटरेट करते हैं। इटरेट मतलब फिर से एक लेवल तक हम बढ़े, उसको फिर हमने चेंज किया। अननोन मतलब वो सिचुएशन होती है कि जैसे आदमी एक जंगल में जा रहा है और दूसरी तरफ दूसरा आर्मी वाला, इधर की तरफ से एक आर्मी वाला कमांडो जा रहा है, दूसरी तरफ से दूसरा कमांडो आ रहा है। जंगल का एरिया है, कहाँ पर क्या होगा कोई भरोसा नहीं। कमांडो की जगह अगर शेर मिल जाए तो भरोसा नहीं। तो जैसे जैसे सिचुएशन अनकवर करती है वैसे वैसे एडेप्टिव अप्रोच अडॉप्ट की जाती है और इसे ही Agile Development कहते हैं। तो यानी कि system development life cycle structured methodology है, data oriented system data oriented है, ये वेयर हाउसिंग एप्लीकेशंस इसमें किया जाता है। ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड सिस्टम्स जहां ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड मेथोडोलॉजी है वहां की जाएगी। प्रोटोटाइपिंग जहां हमें स्पेसिफिकेशंस पता है लेकिन स्पेसिफिकेशंस पता नहीं है लेकिन ऑब्जेक्टिव पता है, वहां प्रोटोटाइपिंग का यूज किया जाएगा। रैड रैपिड एप्लीकेशन डेवलपमेंट जहां टाइम लिमिट फिक्स्ड है, वेब बेस्ड एप्लीकेशन, अगर वेब में अगर हम एप्लीकेशन डेवलप कर रहे हैं तो वेब बेस्ड एप्लीकेशन डेवलपमेंट की जाएगी। री इंजीनियरिंग, जहां पुराने लीगेसी सिस्टम से, पुराने का मतलब दस पंद्रह साल, सॉफ्टवेयर की दुनिया में ये बहुत पुराना हो जाता है, बाप दादाओं के सिस्टम्स लीगेसी सिस्टम्स कह दिए जाते हैं। जनरेशन्स चेंज हो जाती हैं, <clears throat> हमारी जनरेशन्स पचास साल साठ साल में चेंज होती है, लेकिन सॉफ्टवेयर की जनरेशन पाँच साल बहुत बड़ा पीरियड है। पंद्रह साल में तो वर्जन, कई केसेस में तो वर्जन थ्री आ जाता है और कई केसेस में वर्जन फिफ्टीन आ जाता है। जैसे एंड्रॉयड आया, एंड्रॉयड में वर्जन आते रहते हैं, three, four, four point one, four point four, five, five point one भी आने आने वाला है शायद। तो वहाँ हर एक उसमें कोई रीज़न था, कोई पर्पस था, कोई आ, आ, लेकिन Agile Development एक क्रिएटिव अप्रोच है, सॉफ्टवेयर एक क्रिएटिव थिंग है। यहाँ पर क्या है, एडेप्टिव अप्रोच यूज़ की जाती है। मतलब Agile Development हमारी स्टडी कहती है वो एक ऐसी सिस्टम डेवलपमेंट प्रोसेस है या उसकी फैमिली है, ऐसी सिस्टम डेवलपमेंट प्रोसेसेस हैं जो non traditional way complex system को डेवलप करने के लिए नॉन ट्रेडिशनल मेथड्स अडॉप्ट करती है। यानी ट्रेडिशनल मेथड यूज़ नहीं करती है, नॉन ट्रेडिशनल मेथड यूज़ करती है। अगर ट्रेडिशनल मेथड ये हुई होती है, ट्रेडिशनल ट्रेडिशन होता है, वो कई बार यूज़ करते करते बनता है। तो यानी कि अगर कोई एक मेथड दस बार यूज़ होगी, पचास बार यूज़ होगी, सौ बार यूज़ होगी, हज़ार बार यूज़ होगी, वो ट्रेडिशनल हो गई, फिर वो नॉन ट्रेडिशनल नहीं हुई। एजाइल नॉन ट्रेडिशनल होती है, इनोवेटिव होती है। Agile Development उन्नीस सौ नब्बे के आसपास इमर्ज होना स्टार्ट हुई। पहली एजाइल प्रोसेस, स्क्रम नाम की पहली एजाइल प्रोसेस डेवलप हुई। उसमें क्या किया गया कि अगर मान लीजिए सपोज एक प्रोजेक्ट मैनेजर है, तो जनरली क्या होता है कि आप प्लान करते हो टास्क को, डायरेक्ट करते हो टास्क को, लेकिन यहाँ प्लानिंग और डायरेक्टिंग जो पर्टिकुलरली है उस पर एम्फेसिस नहीं हुआ, यहाँ पर एम्फेसिस हुआ ऑब्स्टिकल को रिमूव करना है ऑब्जेक्टिव के लिए। यानी आपका एक ऑब्जेक्टिव है, उसके पास पहुंचने के लिए आपको ऑब्स्टिकल हटाते चले जाने, और ऑब्स्टिकल आप हटाते चले जाओगे तो प्रोसेस के पास पहुंच जाओगे। मतलब स्क्रम जो था पहला एजाइल प्रोसेस थी, उन्नीस सौ नब्बे में आई। उसके बाद और एजाइल प्रोसेसेस आई जैसे extreme programming X P, crystal, adaptive software development, feature driven development, dynamic system development method emerge हुए। लेकिन Agile Development जो है, अगर मान लीजिए सपोज कुछ समय के लिए ये सोच लीजिए कि फीचर ड्रिवन डेवलपमेंट दस साल पाँच साल के लिए चल जाए तो फिर वो एजाइल नहीं होगा। एजाइल एडॉप्टिव प्रोसेस है, क्रिएटिव प्रोसेस है।
एजाइल का मतलब ये है, एजाइल का अगर आप मीनिंग देखोगे तो वो ऐसी प्रोसेस है जिसमें फ्लेक्सिबिलिटी है, मतलब कोई भी चेंज आ रहा है उसको चेंज कुछ हैंडल करने के लिए फ्लेक्सिबिलिटी होनी चाहिए। मतलब आपको अपना ऑब्जेक्टिव रीच रीच आउट करना है। अगर कोई सिस्टम आपको डेवलप करना है, एक पर्टिकुलर ऑब्जेक्टिव आपको मीट आउट करना है और आपके पास प्रोजेक्ट टीम है, तो प्रोजेक्ट टीम Agile Development करेगी तो एजाइल मेथोडोलॉजी करेगी। एजाइल मतलब फ्लेक्सिबिलिटी होनी चाहिए, चेंज को अडेप्ट करने की उसमें कैपेबिलिटी होनी चाहिए। तो Agile Development में क्या होता है, Agile Development में जनरली क्या होता है, फिक्स नहीं किया जा सकता Agile Development में, क्योंकि ये Agile Development है, क्रिएटिव है, एडेप्टिव है। तो इसमें क्या होता है, एक छोटी छोटी सब प्रोसेसेस बना दी जाती है, इटरेशंस बना दी जाती है। एक इटरेशन करने के बाद नेक्स्ट इटरेशन प्लान की जाएगी, यानी कि पहले इटरेशन किया, फटाफट आपने एक लेवल तक आगे पहुंचे, उसके बाद अगली इटरेशन की जाएगी। आप एक जंगल पार करना है तो आपको नदी नाला दिखा, अच्छा नदी को पार कर लेते हैं, अब आगे देखते हैं कि क्या आएगा, आगे आएगा उसको वो करेंगे। तो यानी एक इटरेशन के बाद फिर नेक्स्ट इटरेशन को डिटरमाइन किया जाता है। आप पूरे रीप्लानिंग करते हो हर इटरेशन के बाद, प्रायोरिटीज रीसेट होती हैं, नई प्रायोरिटीज आइडेंटिफाई होती हैं। आप ने नाला नदी नाला पार किया, आपकी एक प्लानिंग थी, अचानक आपने देखा जंगल आ गया और जंगल में सांप बहुत सारे नजर आने लग गए आप, तो आप रीसेटिंग करोगे प्रायोरिटीज को, नई प्रायोरिटीज को आइडेंटिफाई करोगे। यानी आप सॉफ्टवेयर डेवलप करो, एक लेवल तक सॉफ्टवेयर डेवलप कर रहे हो तो नई नई प्रायोरिटीज आती चली जा रही हैं। मतलब एक्सट्रीम इंजीनियरिंग का केस है या कट थ्रोट सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट है, कट थ्रोट कटिंग एज जिसे बोलते हैं सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट है, वहाँ पर ये इस तरह का किया जाता है कि हर हर प्रोजेक्ट के हर इटरेशन के बाद पूरी रीप्लानिंग होगी। यहाँ तो क्या होता है कि सिस्टम डेवलपमेंट लाइफ साइकिल में जो प्लानिंग होती है, आपकी रीप्लानिंग होती है, प्लानिंग होती है, वो पहले लेवल पर हल्की प्लानिंग हो जाती है, फीसिबिलिटी स्टडी, और सेकंड लेवल पर जब आप सिस्टम डेवलपमेंट लाइफ साइकिल करते हो तो पूरी तरह से प्लान हो जाता है, सिस्टम रिक्वायरमेंट स्पेसिफिकेशन डॉक्यूमेंट बन जाता है। उसके बाद अगले स्टेप में जाते हो आप डिज़ाइन करते हो, डिज़ाइन बन जाता है, और डिज़ाइन में कुछ चेंजेस हैं तो उन्हें तो वो फ्रीज हो जाते हैं। तो मतलब प्लानिंग पूरी हो जाती है वहाँ पर जी, वहाँ पर प्लानिंग रीप्लानिंग नहीं होती। यहाँ पर एक इटरेशन होते ही रीप्लानिंग होती है। टीम्स छोटी होती हैं, कोहेसिव होती हैं, उसमें बिजनेस के और टेक्निकल दोनों रिप्रेजेंटेटिव होते हैं ताकि अपना अपना फीडबैक देंगे। कई केसेस Agile Development में क्या होता है कि कोड कोडर्स को कहा जाता है भाई तू भी बना तू भी बना, दो प्रोग्रामर टीम लगा दी गई छोटी छोटी, वो नॉलेज शेयर कर रही होती है, क्वालिटी इंप्रूवमेंट कर रही होती है, फीडबैक दे रही होती है। यानी कि अगर नदी पार करनी है तो आपने कहा जी एक टीम तू इधर इस तरीके से कर, दूसरी टीम टीम तू इस मेथोडोलॉजी से कर, जो आसानी से पार कर जाए वो मेथड सही है, बाकी फिर पीछे पीछे बंदे निकल आएंगे। तो यानी कि Agile Development में दो आदमी भी सेम, दो टीम भी सेम कोड को प्रोग्राम कर सकती है। तो Agile Development में क्योंकि चीज़ें फिक्स नहीं होती हैं तो प्रोजेक्ट मैनेजर एक फैसिलिटेटर होता है या एडवोकेट होता है या केयरटेकर होता है। मतलब वो बच्चों को बताता है कि यहाँ बच्चों ये डायरेक्शन हो सकता है, ये एक्सपीरियंस, मेरा एक्सपीरियंस ये कहता है, अब आगे क्या करना है ये देखना है। यानी कि आर्मी का जो मेन कमांडो होगा, जो टीम को लीड लीड कर रहा होगा, जब वो प्रॉब्लम आएगी तो वो कहेगा कि दिमाग लगाओ यहाँ से क्या करना है, तुम क्रिएटिव हो, उन्हें जोश भरेगा, जज्बा देगा, लेकिन एग्जैक्ट प्लानिंग नहीं देगा। वो ये नहीं कहेगा एग्जैक्टली आपको ऐसा ऐसा करना है, क्योंकि उसे पता ही नहीं कि आगे क्या होने वाला है। जोश भरेगा, जज्बा देगा। तो प्रोजेक्ट मैनेजर फैसिलिटेटर की तरह काम करता है, एडवोकेट की तरह काम करता है या केयर टेकर की तरह काम करता है। नॉर्मली प्रोजेक्ट मैनेजर क्या होता है, वो प्लानिंग करता है प्रोजेक्ट की, टास्क को एलोकेट करता है, प्रोजेक्ट के प्रोग्रेस को मॉनिटर करता है, वो देखता है कैसा कैसा प्रोजेक्ट जा रहा है, कॉस्ट जा रही है कि नहीं, यहाँ तो पता ही नहीं है आगे क्या होने वाला है। Agile Development है, अडेप्टिव है। तो यहाँ पर आदमी कई कई सिचुएशन से गुजरा हुआ होना चाहिए टीम मैनेजर, और वो एक फैसिलिटेटर की तरह काम करना चाहिए। एक ये उस उसके पास एक प्रिसाइज प्लान होगा ही नहीं, तभी तो एडेप्टिव डेवलपमेंट है, Agile Development है, क्रिएटिव डेवलपमेंट है। जहाँ से दो एक बार जंगल पार हो गया, दो बार हो गया, तीन बार हो गया, चार बार हो गया, तो वो प्रोग्रामिंग फिक्स हो गई, पता हो गया कि जंगल में ये आएगा, ये आएगा, ये आएगा। फिर अगला आदमी जाएगा तो वहाँ पर वो वो Agile Development नहीं होगा। मतलब ये सारी चीज़ें एक्चुअली जो स्ट्रेटेजिक, टैक्टिकल, ये सारी चीज़ें आर्मी से आती हैं। आर्मी से क्यों आती हैं? क्योंकि आर्मी में कटिंग एज चीज़ें होती हैं, आर्मी में एक्सट्रीम सिचुएशंस होती हैं, तो वहाँ से अधिकतर साइंस वहाँ से आता है। तो आर्मी की सिचुएशंस से ही ये इवॉल्व होती हैं, सॉफ्टवेयर में, इंजन इंजीनियरिंग में, क्या कहते हैं, मेटलर्जी में, जो जितनी भी चीज़ें हैं वो या तो जैसे फॉर इन हिंदू वर्ल्ड में जो सबसे पहले जो चीज़ उतरती है वो या तो डार्पा के पास उतरती है, नासा के पास उतरती है। टेक्निक, टेक्नोलॉजी, मेथड्स अधिकतर उनके पास उतर होते हैं, या यू एस आर्मी के पास, या यू एस नेवी के पास, या यू एस सील्स के पास, वहाँ पर उतरते हैं और उसके बाद वर्ल्ड में ये ये फैलते हैं, या जापानीज़ के पास, जो जापानीज़, लेकिन अधिकतर एक्सट्रीम कंडीशंस में चीज़ें पैदा होती हैं। तो एक्सट्रीम कंडीशंस कहाँ होती है? वॉर में, आर्मी जहाँ पर इन्वॉल्व होती है, कटिंग एज होता है, या एक्सट्रीम इंजीनियरिंग होती है। जैसे दुबई में एक सबसे टॉलेस्ट बिल्डिंग बन गई बुर्ज खलीफा, एक्सट्रीम इंजीनियरिंग का नमूना है।
तो जहाँ पर एक्सट्रीम इंजीनियरिंग होती है वहाँ पर ये सारी चीज़ें पैदा होती हैं। तो इसीलिए हम आर्मी का एग्जांपल ले रहे हैं। सॉफ्टवेयर में ये देखना पड़ेगा, ए, कई बार क्या है, सॉफ्टवेयर डेवलप करना है, नया सॉफ्टवेयर डेवलप करना है, कटिंग एज सॉफ्टवेयर डेवलप करना है, वहाँ पर हमें पता नहीं होता है कि क्या होगा आगे जाकर, क्या किस तरीके से हम, जैसे एंड्रॉयड है, एंड्रॉयड फाइव पॉइंट वन आ गया अब, या फिर जैसे गूगल प्रोजेक्ट एरा कर रहा है, यानी एक एक मोबाइल ऐसा बना रहा है जो मॉड्यूलर होगा, यानी कि कल की डेट में आपने मोबाइल हुआ, आपने कहा स्पीड कम हो गई इसकी, तो स्पीड वाला स्लॉट निकाला और डाल दिया। उसने कहा मुझे हेल्थ मॉनिटरिंग चाहिए, मुझे गेम्स नहीं चाहिए, हेल्थ मॉनिटरिंग वाला पैच डाल दिया मोबाइल में, इस तरीके से वो लेकर आ रहा है। तो वहाँ पर एजाइल इंजीनियरिंग होगी, एजाइल सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट होगा, क्योंकि पता ही नहीं कि कहाँ तक पहुँचना है, क्या है आगे की। एक बार वो प्रोजेक्ट एरा सक्सेसफुल हो गया, दो चार इस तरह के मॉडल बन गए, तो फिर उसके बाद ट्रेडिशनल इंजीनियरिंग आ जाएगी। यानी पाथ ब्रेकिंग जहां पर होगा वहां पर एजाइल होगा। तो जो Agile Development है वो ट्रेडिशनल सॉफ्टवेयर के कंसर्न को इग्नोर नहीं करता है। सीखता आदमी उधर ही से है, उसने एक अच्छा टीम लीडर है तो वो दस तरीके की सिचुएशन से गुजरा होता है, दस तरह के software, traditional, prototyping, R A D, traditional method से गुजरा होता है। एक आर्मी का कमांडो है वो दस तरीके की सिचुएशन से गुजरा होता है। एक तरफ वो जंगल से गुजरा होता है जहाँ सांप मिल रहा होता है, एक जगह एम्बुश लगी होती है, अचानक हमला हो जाता है, एक जगह रेगिस्तान से भी गुजरा होता है, सब जगह अलग अलग जगह से गुजरा होता है। लेकिन अचानक उसे एक सिचुएशन आ जाती है जी, अलग सी सिचुएशन आ जाती है, तो वो फिर वो कॉम्बिनेशन ऑफ सिचुएशन को अलग तरीके से हैंडल करना है आपको। अगर डिफ़िकल्टी लेवल बढ़ा दिया, कई कई चीज़ें आ गई, तो आपको उन उन सिचुएशंस को अलग तरीके से हैंडल करना होता है। तो वहाँ पर Agile Development आ जाता है। तो ट्रेडिशनल Software Development हेल्प करता है, लेकिन यहाँ जो आपका पर्सपेक्टिव डिफरेंट हो जाता है। एक चीज़ और, Agile Development जो है उसमें क्या होता है कि अगले डेवलपमेंट के लिए वो डिटेल में प्लान करता है, यानी कि अगर नदी पार हुई तो वो नदी के लिए करेगा, या नदी के अगले स्टेप के लिए, नदी के पार क्या देखा जंगल, उसके लिए करेगा। ये नहीं होगा कि पूरे फेज के लिए वो प्लानिंग कर ले। तो planning limited level of planning होती है, एक लेवल तक की प्लानिंग होती है। तो Agile Development नेक्स्ट डेवलपमेंट की डिटेल में प्लानिंग करता है।
पूरे सब्सिक्वेंट फेजेस की नहीं प्लानिंग करता है, पूरे लास्ट मिनट तक की प्लानिंग नहीं करता है, नेक्स्ट डेवलपमेंट फेज की प्लानिंग करता है, उसको डिटेल में प्लान करता है। Agile development agile development adaptive approach है, तो वो बेसलाइन रिक्वायरमेंट पर एम्फेसाइज नहीं करेगा, यानी बेसलाइन रिक्वायरमेंट को मैनेज करने पर वो नहीं करेगा। बेसलाइन रिक्वायरमेंट एक पर्टिकुलर रिक्वायरमेंट है जो स्टार्टिंग से फ्रीज हो गई है, ये रिक्वायरमेंट है। अडेप्टिव है तो भाई अडेप्टिव है तो वो अडेप्ट होती चली जाएगी। अगर बेसलाइन रिक्वायरमेंट आपने ले डाउन कर दी तो आपको ट्रेडिशनल मेथड से चलना पड़ेगा। बेसलाइन रिक्वायरमेंट होगी कि ये ये रिक्वायरमेंट है भाई, ये ये बनाना है। अडेप्टिव में बनाना क्या है पता नहीं। गूगल ने गूगल ग्लास ले लगा दिया स्टार्टिंग में, तो पहले गूगल ग्लास जो था वो इतना बड़ा सिस्टम लगाया उन्होंने, गूगल एक्स करके गूगल का एक सीक्रेटिव आर्म है, उसमें पूरा अगर आप गूगल करेंगे तो गूगल जो ग्लास था वो पूरा एक पूरा एरिया कवर कर देता था फेस का। धीरे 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 उन्हें छोटा करना स्टार्ट किया। तो बेसलाइन रिक्वायरमेंट उन्हें पता ही नहीं थी कि क्या होगा, क्या जाके फाइनल होगा, क्या जाके फाइनल डेवलप होगा, ये उन्हें पता नहीं था। तो ये एडेप्टिव अप्रोच है, तो इसमें बेसलाइन रिक्वायरमेंट को एम्फेसाइज नहीं कर सकते। तो जो Agile Development है उसका जो फोकस होता है वो ये होता है कि एक आर्किटेक्चर को जल्दी से उस आर्किटेक्चर को प्रूव कर, करना, मतलब यानी कि एक फंक्शनैलिटी वो बना देते हैं, एक फंक्शनैलिटी पर्टिकुलर फंक्शनैलिटी बना दी, उस फंक्शनैलिटी को उन्होंने बिल्ड कर दिया है। अब वो क्या करेंगे, एक उस फंक्शनैलिटी के बेसिस पर एक आर्किटेक्चर फटाफट बना देंगे कि ये आर्किटेक्चर है, और वो ट्रांजिशनल आर्किटेक्चर होता है, फाइनल आर्किटेक्चर नहीं होता है। तो एक formal detailed model with description ये नहीं होता है, एक ट्रांजिशनल आर्किटेक्चर बन जाता है जिसमें एक पर्टिकुलर लेवल की फंक्शनैलिटीज होती हैं और फिर वो उसको इटरेट करते हैं और दूसरी लेवल की फंक्शनैलिटी ले आते हैं। तो यानी आर्किटेक्चर भी फिक्स्ड नहीं होता है इसमें, मतलब फॉर्मल डिटेल्ड मॉडल डिस्क्रिप्शन की तो कहीं पर बात ही नहीं है। अगर फॉर्मल डिटेल्ड मॉडल डिस्क्रिप्शन है तो ट्रेडिशनल मेथड होगी, सब चीज़ पता है हमें क्या बनाना है। फिर इसमें क्या होता है कि जैसे जैसे आप बनाते जाओगे वैसे वैसे फंक्शंस को वैलिडेट करते जाओगे, टेस्ट साइकिल्स होंगी और प्रॉब्लम को ठीक करते जाओगे। मतलब आप सब प्रोजेक्ट्स में डिवाइड कर दोगे, एक सब प्रोजेक्ट बना, उसमें फंक्शनैलिटीज बनी, ये सारी चीज़ बनी, फिर अगले उसमें आ गए, तो टाइम और कॉस्ट आपको लिमिट करने की कोशिश करनी है।
Agile Development में डिफाइंड और रिपीटेबल प्रोसेसेस नहीं होते हैं, बल्कि अडेप्टिव होती है। फ्रीक्वेंट इंस्पेक्शंस होंगे, उसके अनुसार अडेप्ट करोगे। ये नहीं होगा कि ये होगा तो फिर यही होगा, रिपीटेटिव प्रोसेस नहीं होगी। अगर नदी पार हो रही तो फिर नदी पार करनी है, फिर नदी पार करनी है, फिर नदी पार करनी है, नहीं, नदी पार करनी है, उसके बाद जंगल आ गया, और जंगल भी क्या है, शेरों से भरा जंगल, उसके बाद क्या है, अचानक एम्बुश आ गई, अचानक कमांडो ने हमला कर दिया, उससे बचे तो सांप वाला जंगल आ गया, फिर समथिंग बिजार आ गई, दलदल आ गई, समथिंग लाइक that. तो यानी कि आप रिपीटेड प्रोसेसेस नहीं होती हैं। जैसे फॉर एग्जांपल प्रोजेक्ट एरा में आप मोबाइल बना रहे हो, अब वो मोबाइल आप बना रहे हो, अब आपने क्या किया, आपने आ, उसमें ये एक स्लॉट बनाया कि हेल्थ के लिए, कि अगर किसी आदमी को हेल्थ प्रॉब्लम है, उसको ये देखना है कि भाई वो उस मोबाइल से सपोज ब्लड प्रेशर नाप सकता है, टेम्परेचर नाप सकता है सपोज, और कई चीज़ें कर सकता है। तो वो मोबाइल को हाथ में लगाएगा तो हो सकता है कि देखेगा ब्लड का क्या है, हार्ट की यहाँ पर लगाएगा तो हार्ट बीट ले सकता है सपोज, थोड़ी देर के लिए हम समझें, या कई चीज़ें वो कर सकता है। अब आपने मेडिकल मॉड्यूल बना दिया, लेकिन दूसरे बंदे, दूसरा मॉड्यूल जो है वो गेम से रिलेटेड मॉड्यूल है, यानी एक बंदे हैं वो चेस वगैरह ये सारा चीज़ खेलना चाहते हैं, गेम्स खेलने में इंटरेस्टेड है, कैंडी क्रश सागा जैसे गेम्स खेलने में इंटरेस्टेड है, बच्चे हैं, वो दूसरा मॉड्यूल डालेंगे। तीसरे जो है, एक बच्चे के हाथ में मोबाइल पड़ गया तो वो ये चाहता है कि इंटरैक्टिव टेलीकॉन्फ्रेंसिंग हो, इंटरैक्टिव टीचिंग हो जाए सपोज थोड़ी देर के लिए, या कोई एक ग्रोन अप है वो कोई एक कोर्स कर रहा है, उसे इंटरैक्टिव कोचिंग चाहिए, तो वो चाहता है एक ऐसा मॉड्यूल हो जाए जिससे इंटरैक्टिव कोचिंग ईजिली आ जाए। इसी तरीके से मॉड्यूल्स, अलग अलग मॉड्यूल्स बनेंगे। अब जब अलग अलग मॉड्यूल्स बन रहे हैं तो पता नहीं है कि कैसा सॉफ्टवेयर होना है, हर बार अलग अलग चीज़ बननी है। अब मैं मार्केट में गया, मुझे मोबाइल है, उसमें क्या है चार मॉड्यूल्स डल सकते हैं। मैंने कहा कि मेरे को कम्युनिकेशन अच्छा लगता है और हेल्थ थोड़ी मैं देख लूँ, अपनी एज हो रही है, और थोड़ा मैं गेम्स खेलना चाहता हूँ, तीनों मैंने डाल दिए उसमें, इंटरेक्टिव वाला नहीं डाला। या कोई मैं फोटोग्राफर हूँ तो मैं चाहता हूँ कि उसमें क्या है कि अच्छे क्वालिटी के कैमरा हो, स्पेस सही हो फोटोग्राफी रखने की, मैं जिसमें क्या कहते हैं जो स्टूडियो हो जिससे मैं आ, कहीं पर भी जाऊं तो उसे उसमें से कोई भी चीज़ को एडिट कर सकूं, कोई भी चीज़ को प्रोमिनेंटली दिखा सकूं, तो उसके लिए एक पर्टिकुलर अलग मॉड्यूल हो सपोज। तो प्रोजेक्ट एरा अलग अलग टाइप के मॉड्यूल्स बना रहा है, इसको आपके मोबाइल को ऐसा कर रहा करना चाह रहा है ऑन डिमांड, कि जो आपको डिमांड है वो आप चीज़ डाल दो। और मालूम पड़ा आपके पास हायर मॉड्यूल आया तो पुराना मॉड्यूल आपने निकाल के फेंका, पूरा मोबाइल फेंकने की ज़रूरत नहीं, हायर मॉड्यूल उसमें डाल दिया, क्योंकि बहुत सी चीज़ें आप यूज़ करते हो, बहुत सी चीज़ें यूज़ नहीं करते हो। तो आपने कहा जी वर्जन टू आ गया, तो आपका मोबाइल उतना ही है, उसमें से एक मॉड्यूल आपने निकाला पुराना और नया डाल दिया मार्केट से ख़रीद के, और आप मार्केट में गए, दो हज़ार रुपये का वो मॉड्यूल मिला और वो डाल दिया आपने, अब कैपेसिटी ज़्यादा हो गई, मालूम पड़ा आपने प्रोसेसिंग कम हो गई, ज़्यादा अच्छा प्रोसेसर आया, आपने वो प्रोसेसर निकाला, दूसरा प्रोसेसर डाल दिया। तो ये Agile Development यहाँ पर हो सकता है। Agile Development में रिपीटेड प्रोसेसेस नहीं है, यहाँ पर डिफाइंड और रिपीटेबल प्रोसेसेस नहीं है। हर बार क्या होगा ये पता नहीं है, हर बार चीज़ें चेंज होंगी, हर बार अडेप्ट करना पड़ेगा, फ्रीक्वेंट इंस्पेक्शन होंगे कि, कि सही है कि नहीं है। और मालूम पड़ा आज की डेट में कुछ हो गया, कल की डेट में कंपटीशन आ गया मार्केट में, कुछ उस जैसी बेटर चीज़ आ गई, तो वो देखेंगे फटाफट कि भाई क्या बेटर चीज़ आ गई, अपने सॉफ्टवेयर में वो इनकॉर्पोरेट करने की कोशिश की जाएगी। ये नहीं एम्बुश लग गई एक तरह से, दुश्मन तैयार है हमला करने के लिए, माइक्रोसॉफ्ट ने कुछ और निकाल दिया तो गूगल जो है उसको और बेटर बनाने की कोशिश करेगा, मल्टीपर्पज़ बनाने की कोशिश करेगा। तो ये Agile Development है, यानी कि सारे डेवलपमेंट एक तरफ, Agile Development अलग। Agile Development कटिंग एज में होता है, जहां पर कोई ट्रेडिशनल अप्रोच नहीं चलती है। और धीरे धीरे क्या होगा कि नए नए प्रोजेक्ट एरा आया, उसने नए नए मॉड्यूल्स बनाए, और कुछ समय बाद क्या हुआ कि लोगों को पता चल गया कि किस तरीके से बनाना है, एक पैटर्न पता चल गया, तो वो फिर ट्रेडिशनल मेथड में आ जाएगा। Agile Development adaptive approach है, कटिंग एज की अप्रोच है, ट्रेडिशनल अप्रोच बिल्कुल नहीं है, क्रिएटिव लोगों के लिए अप्रोच है, अननोन है, मतलब आगे चीज़ें अननोन है, इसीलिए वो Agile Development है। एक इटरेशन के बाद प्लानिंग की जाएगी दूसरे इटरेशन की, ऐसा नहीं है कि लास्ट लेवल तक प्लानिंग की जाएगी, लास्ट लेवल तक पता ही नहीं है तो कहाँ से प्लानिंग की जाएगी। गूगल ग्लास बन रहा है, कैसा बनना है, कुछ कौन सा मार्केट में सक्सेस होगा ये पता ही नहीं है, अभी तक सक्सेसफुल नहीं हुआ है, बन गया है वो, स्लीक आया है, लेकिन दिखने में भी शानदार है, लेकिन अभी भी सक्सेसफुल नहीं हुआ है। अब आगे क्या, कैसे क्या क्या चीज़ें उसको सक्सेस देंगी, वो चाहिए, वो सक्सेसफुल अभी नहीं हुई है, क्या उसमें इनकॉर्पोरेट हों चीज़ें कि वो और सक्सेसफुल हो। मोबाइल सक्सेसफुल है, लेकिन प्रोजेक्ट ईरा आया है, उसने कहा कि मॉड्यूल्स डालेंगे अलग अलग टाइप के, तो पहला जब वो मार्केट में आएगा तो क्या सक्सेस रेट रहेगा उसका, इसके बारे में कुछ पता नहीं। तो यहां पर Agile Development होता है।
ये तो सिस्टम डेवलप हो गया। अब हम इंफॉर्मेशन सिस्टम मेंटेनेंस प्रैक्टिसेस हैं, जैसे हमने वहाँ पर पोस्ट डेवलपमेंट जो सिस्टम डेवलपमेंट लाइफ साइकिल है वहाँ पर पोस्ट डेवलपमेंट फेज आया था जहाँ पर सिस्टम की मेंटेनेंस होती थी। इसी तरीके से जो non traditional sorry alternative methodology है सिस्टम डेवलपमेंट में, उसकी maintenance practices, information system maintenance practices हमारी स्टडी में कंबाइंड रूप से अलग से दी हुई है। तो हमारी स्टडी कहती है कि एक बार सिस्टम को आपने प्रोडक्शन में मूव कर दिया तो वो स्टैटिक नहीं रहता है। प्रोजेक्ट एरा आया, उसने एक सिस्टम बना दिया, या प्रोटोटाइपिंग बना दी, या रैड बना दिया, या डेटा ओरिएंटेड सिस्टम बना दिया, या ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड मेथडोलॉजी कर दी, या री इंजीनियरिंग कर दी, कुछ भी कर दी, स्ट्रक्चर्ड डेवलपमेंट मेथडोलॉजी, कुछ भी आपने की, सिस्टम चेंज होगा। से बल्कि हर पाँच साल में कम से कोई भी सॉफ्टवेयर है, पाँच या सात साल में तो पूरी एक जनरेशन चेंज हो जाती है अगर सॉफ्टवेयर नहीं चेंज हुआ। कई बार तो साल साल भर में सॉफ्टवेयर की जनरेशन चेंज होती है। विंडो है, स्टार्टिंग में चेंज हुआ, फिर धीरे धीरे गैप आया, लेकिन वो भी बहुत ज़्यादा विंडो नाइन्टी फाइव, फिर विंडो एक्स पी, फिर विंडो सेवन, फिर window eight, window eight point one, window ten. तो आप देखिए कितने वर्जन आ गए। उन्नीस सौ पचानवे में विंडो नाइन्टी फाइव आया था और आज दो हज़ार पंद्रह है। बीस साल में कितने वर्जन आए, और ये स्लो डेवलपमेंट माना जाता है विंडोज़ का। तो यानी कि सिस्टम को चेंज होना ही होना है। पाँच साल में तो किसी भी सिस्टम का एक जनरेशन चेंज होता ही होता है। अगर वो सिस्टम पाँच साल में चेंज नहीं हो रहा है, उसका नेक्स्ट प्रो, प्रोग्राम नहीं आ गया, जैसे मैरियो वन है तो मैरियो टू पॉइंट टू नहीं आया, मैरियो थ्री नहीं आया, या टैली वन पॉइंट एट है तो टैली मालूम पड़ा four point five, five point four, अगर वर्जन नहीं आ रहे हैं उसके तो फिर प्रॉब्लम है। अगर वर्जन कंटिन्यूसली उसके नहीं आ रहे हैं तो वो ऑब्सलीट हो जाएगा। तो वर्जन उसके चेंज पर्टिकुलरली सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग में बहुत फास्ट है। वैसे भी हम मूर्स लॉ पढ़ रहे हैं, पढ़ चुके हैं अपने सेशंस में, मूर्स लॉ एक्सपोनेंशियल है, यानी कि सॉफ्टवेयर का चेंज जो है दो चार आठ सोलह बत्तीस चौंसठ एक सौ चौबीस दो सौ पचास दो सौ छप्पन दो सौ पचास पाँच सौ हज़ार दो हज़ार चार हज़ार आठ हज़ार सोलह हज़ार बत्तीस हज़ार चौंसठ हज़ार एक लाख दो लाख चार लाख आठ लाख सोलह लाख बत्तीस लाख चौंसठ लाख एक करोड़। तो थर्टीएथ स्टेप में हंड्रेड करोड़ टाइम्स पावरफुल हो जाती है चीज़। आज की डेट में जो मोबाइल आपके हाथ में है, सैमसंग एस फाइव, उन्नीस सौ सत्तर में जब अपोलो मिशन गया, जब चांद पर नील आर्मस्ट्रॉन्ग को ले जाया गया, उसमें उस पर उसके पास उस समय नासा के पास उतनी कंप्यूटिंग पावर नहीं थी जितनी आज आपके मोबाइल में है, बल्कि उससे कई गुना ज़्यादा है। कुछ समय पहले एटीज़ में अमेरिका ने बोला कि हिंदुस्तान को सुपर कंप्यूटर नहीं देंगे। आज आपके मोबाइल में उतनी पावर है जितनी उस सुपर कंप्यूटर में नहीं थी। ये ये रेट ऑफ चेंज है। तो इंफॉर्मेशन सिस्टम मेंटेनेंस प्रैक्टिसेस बहुत ज़रूरी हैं। क्यों है? क्योंकि प्रोडक्शन में आने के बाद, सिस्टम प्रोडक्शन में आया तो वो स्टैटिक नहीं रहता है, चेंज आता रहता है, सिस्टम चेंज होता रहता है, लाइफ साइकिल जो भी है उसकी, उसमें चेंजेस आते रहते हैं और इन चेंजेस से कई बार प्रॉब्लम्स आती हैं, फंक्शनैलिटी चेंज हो जाती है, दूसरे करैक्टरिस्टिक्स चेंज हो जाते हैं। तो ये एक एक प्रोसीजर होना चाहिए जिससे चेंज फॉर्मलाइज हो। मतलब चेंज, हमें हमने ये मान लिया कि चेंज होगा, Agile Development है, हमने एक पर्टिकुलर वो डेवलप कर दिया, Agile Development से डेवलप कर दिया, वहाँ भी एक पर्टिकुलर, एक बार हमने सिस्टम मार्केट में लिया गया, सक्सेसफुल हो गया, उसको फिर मार्केट में सबसे आगे रहना है, चेंजेस करते रहने हैं, उसमें सॉफ्टवेयर वर्जन जाते होते रहना है, मॉड्यूल्स ज़्यादा बनते जाने, तो वहाँ पर एक चेंज कंट्रोल्ड मैकेनिज्म होना चाहिए, चेंज फॉर्मलाइज्ड होना चाहिए। तो हमारी स्टडी सबसे पहले चेंज कंट्रोल के बारे में कहती है, बोलती है अगर कोई भी चेंज करना है यूज़र को, यूज़र है काम कर रहा है, वो उसमें क्रिटिसिज्म करेगा, और क्रिटिसिज्म आज की डेट में हेल्दी है, डेमोक्रेसी में हेल्दी होता है, सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट में है हेल्दी होता है। कांस्टेंट डिमांड और कांस्टेंट चेंज की जो रिक्वायरमेंट कर रहा है, फीडबैक दे रहा है, वो अच्छा है। तो ई डी पी डिपार्टमेंट को चेंज के लिए सबमिट किया जाता है कि भाई ये ये रीज़न है चेंज के। अगर डेवलपर खुद चेंज करना चाह रहा है तो वो क्या करेगा, अगर मान लीजिए सपोज कोई प्रोसेसिंग प्रॉब्लम है या वो परफॉर्मेंस इंप्रूव करना चाह रहा है, तो वो भी एक रिटर्न चेंज रिक्वेस्ट डॉक्यूमेंट देगा। तो यानी कि डेवलपर भी दे सकता है और यूज़र भी दे सकता है। यूज़र है तो ई डी पी डिपार्टमेंट को देगा भाई ये ये रीज़न है चेंज के। डेवलपर है अगर वो चेंज करना है तो वो एक रिटर्न चेंज डॉक्यूमेंट देगा। यूज़र की जो रिक्वेस्ट है वो एप्लीकेशन डेवलपर के पास जाएगी, वो देखेगा कि भाई क्या इम्पैक्ट होगा, जो चेंज की चेंज की डिमांड है उसको इवेल्युएट करेगा और फिर देखेगा वो मॉडिफिकेशंस अगर वो लेकर आएगा तो प्रोग्राम में क्या होगा, पर्टिकुलर मॉड्यूल में क्या इफेक्ट आएगा, ये सारी चीज़ें देखेगा। कितने दिन लगेंगे उसे चेंज करने के लिए, क्या टाइम होगा, कैसे टेस्टिंग होगी, डॉक्यूमेंटेशन में क्या चेंज करना होगा, क्योंकि डॉक्यूमेंटेशन भी आपको आपके पास होगी। डॉक्यूमेंट एक स्टैंडर्ड प्रोसीजर है, हमने पढ़ा है, डॉक्यूमेंटेशन होनी चाहिए, हर सॉफ्टवेयर की डॉक्यूमेंटेशन होनी चाहिए। तो यहाँ चेंज करोगे तो डॉक्यूमेंटेशन में भी चेंज को आएगा। रिपोर्ट प्रिपेयर करेगा फिर डेवलपर, वो कहेगा इतना टाइम लगेगा, इतनी कॉस्ट लगेगी, बेसिकली टाइम और कॉस्ट वो बताएगा इस चेंजेस के लिए, और फीसिबल है कि नहीं है। कई बार फीसिबल नहीं होता, टेक्नोलॉजी अभी नहीं आई होती, वो कहेगा मार्केट में आने वाली टेक्नोलॉजी और उससे ये चेंज कई बार उस कॉस्ट में नहीं होता है, उस टाइम में नहीं होता है, तो वो कहता है कि रुक जाओ छः महीने, उसके बाद ये आने वाला है और फिर चेंजेस आएगा। तो हर ऑर्गेनाइजेशन की, जो बड़े बड़े ऑर्गेनाइजेशन है पर्टिकुलरली, उनकी एक चेंज कंट्रोल अथॉरिटी होनी चाहिए। उस चेंज कंट्रोल अथॉरिटी, अगर छोटा ऑर्गेनाइजेशन है तो वहाँ पर एक आदमी होना चाहिए या फिर एक कमेटी होनी चाहिए। कमेटी या आदमी जो फाइनल अथॉरिटी है, जो चेंज को अप्रूव करे। तो चेंज कंट्रोल अथॉरिटी रिव्यू करेगी उस रिपोर्ट को और कहेगी रिपोर्ट अप्रूव कर सकती है, रिजेक्ट कर सकती है। और इंजीनियरिंग चेंज ऑर्डर फिर उसके बाद जनरेट किया जाएगा अगर अप्रूव हो गया तो। तो यानी कि हमने क्या बोला, हमने बोला कि यूज़र चेंज के लिए कह सकता है, डेवलपर कह सकता है। यूज़र अगर कहेगा तो आप क्या, वो डेवलपर उसे देखेगा क्या मॉडिफिकेशन होना है, क्या चीज़ है, कितना टाइम लगेगा, कितने नंबर ऑफ डेज होगा, ये सारी चीज़ें देखेगा। उसके बाद चेंज कंट्रोल अथॉरिटी के पास जाएगा। चेंज कंट्रोल अथॉरिटी आदमी भी हो सकता है, कमेटी भी हो सकती है, जो फाइनल अथॉरिटी है चेंज को अप्रूव करने के लिए, वो उसके पास सारा चीज़ें जाएगी, वो उसे देखेगी, रिव्यू करेगी, अप्रूव कर सकती है, रिजेक्ट कर सकती है। रिजेक्ट कर सकती है तो वो रिजेक्ट कर सकती है तो फिर शांत बैठ जाओ। फिर एक पर्टिकुलर पीरियड बाद फिर चेंज किए जा सकते हैं, जब टेक्नोलॉजी आ गई या कुछ चीज़ें आ गई तो फिर आप बाद में फिर से कह सकते हो चेंज करने के लिए। तो चेंज का, लेकिन change control authority C C A ने अगर अप्रूव कर दिया तो ई सी ओ जनरेट होगा, इंजीनियरिंग चेंज ऑर्डर जनरेट किया जाएगा, जो भी चेंजेस के जो अप्रूव हो गए। ई सी ओ डिस्क्राइब करेगा कि चेंज क्या करना है, क्योंकि कई बार मैंने दस चेंज करने के लिए कहा और ई सी ओ ने कहा कि भाई साहब ऐसा है दस तो नहीं सात सही है, सही बोल रहा है। ई सी ओ ने कहा और उसको स्टैंडर्डाइज कर दिया कि ये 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 चीज़ें, सात को भी मैं भी कुछ चेंजेस कर दिए उसने, कहीं में बेटर हो सकता है, कहीं में नहीं हो सकता है।
तो वो कंस्ट्रेंट उसमें बताएगा कि भाई ये कंस्ट्रेंट्स हैं। रिव्यू के क्राइटेरिया बताएगा कि अब भाई हम रिव्यू करेंगे इसको, उसके रिव्यू के क्राइटेरिया क्या हैं। अगर मान लीजिए सपोज हम मॉड्यूल्स बनाएंगे तो अगर मान लीजिए सपोज प्रोजेक्ट एरा है और एक मोबाइल बन रहा है तो उसमें एक मोबाइल में सात मॉड्यूल्स होने चाहिए मिनिमम। सात की जगह हमने उसने बोला कि सात मॉड्यूल्स हैं तो उसने कहा सात नहीं अब दस होने चाहिए। तो ये हमारा क्राइटेरिया है रिव्यू करने का, वो ऑडिट करने का। फिर उसके बाद प्रोग्रामिंग स्टार्ट की जाएगी। तो प्रोग्रामिंग के लिए क्या होगा कि प्रोग्रामर को बुलाया जाएगा कि भाई ये ये है ई सी ओ, इसके हिसाब से काम करो। तो वो कहेगा कि जी मेरे को जो प्रोडक्शन डायरेक्टरी दो, जो प्रोग्राम चल रहा है उसकी प्रोडक्शन डायरेक्टरी दो, और इसे कॉपी करो टेस्ट डायरेक्टरी में। ये टेस्ट डायरेक्टरी में जब वो प्रोग्राम कोड्स आ जाएंगे तो फिर उसके बाद वो चेंज करने लगेगा उस प्रोग्राम कोड्स को, उसमें चेंजेस करने लगेगा। तो उसके लिए एक्सेस कंट्रोल चाहिए होगा, एक्सेस राइट्स चाहिए होंगे। डेजिग्नेटर प्रोग्रामर को एक्सेस कंट्रोल या एक्सेस राइट्स चाहिए होंगे। तो प्रोग्रामर उसके बाद क्या है, अप्रूव चेंजेस करेगा। और फिर क्या करेगा वो, नॉर्मली प्रोग्रामर क्या करता है, चेंजेस करने तो चेंज करेगा, उसके बाद उसको टेस्ट करेगा कि भाई सही हो रहा है कि नहीं सही हो रहा है। अगर डेटाबेस में चेंज होगा तो वो क्या करेगा, डेटाबेस में चेंज करेगा और फिर उसके सारे रिलेटेड डॉक्यूमेंटेशन में चेंज करेगा। फिर उसके बाद वो जाएगा सी सी के पास कि भैया काम हो गया, चेंज कंट्रोल अथॉरिटी के पास। वो रिव्यू करेंगे कि भाई प्रोग्राम डेटा डॉक्यूमेंटेशन में चेंज हुआ है कि नहीं चेंज हुआ है। उसके बाद वो अप्रूव कर देंगे। जैसे ही वो अप्रूव करेंगे, सिस्टम एडमिनिस्ट्रेटर क्या है, चेंज वर्जन को इंप्लीमेंट कर देगा, प्रोडक्शन डायरी में डाल देगा और सारे यूज़र उसको बता देगा भैया ये चेंज हो गया, रिवाइज वर्जन नंबर आ गया, ये विंडो विंडो तो नहीं, फला प्रोग्राम का वन पॉइंट टू की जगह टू पॉइंट टू आ गया, वर्जन नंबर टू पॉइंट जो है। उसके बाद यूज़र उसको चलाएगा और फिर सर्टिफाई कर देगा भाई चेंज हो गए हैं। वो खुश है दुखी है, वैसे तो जनरली यूज़र हमेशा दुखी रहता है, लेकिन कई कई बार खुश हो जाता है अगर आउटस्टैंडिंग काम हुआ तो वो बता देगा। जनरली यूज़र कहेगा कि ये तो हुआ पर सर ये और हो जाता तो बेटर था, इस तरीके के फीडबैक आएंगे, वो सारे फीडबैक रख ली जाएंगे। जितने भी मेंटेनेंस रिकॉर्ड हैं वो जनरली क्या है, हार्ड कॉपी फॉर्म में होनी चाहिए या मशीन में होनी चाहिए, सॉफ्ट कॉपी में। आजकल हार्ड कॉपी का ज़माना कम हो गया तो सॉफ्ट कॉपी में होनी चाहिए। तो मेंटेनेंस रिकॉर्ड में क्या होगा, प्रोग्रामर I D होगी, टाइम होगा, डेट ऑफ चेंज होगा, चेंज रिक्वेस्ट नंबर होगा, बिफोर और आफ्टर इमेज होगा प्रोग्राम लाइंस की, प्रोग्राम लाइंस चेंज होने से पहले क्या थी, चेंज होने के बाद क्या थी।
तो यानी कि आप क्या करोगे, आफ्टर और बिफोर इमेज रखोगे, आ, आ, बाद की इमेज और बाद पहले की इमेज, पहले प्रोग्राम कैसा था और बाद में प्रोग्राम कैसा रहा। तो लाइब्रेरी मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर अवेलेबल है मार्केट में, तो वो चेंज को कंट्रोल करने में हेल्प करते हैं। वो इसी काम करते हैं कि अगर मान लीजिए सपोज सॉफ्टवेयर है, उसका कोई चेंज कर रहा हो तो वो सॉफ्टवेयर लिया तो वो लाइब्रेरी मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर अवेलेबल होता है, तो उसमें ऑटोमेटिकली लॉग्स हो जाते हैं, क्या चेंज किया, कौन से किया, वो जो फाइनल वर्जन, वो पहला वर्जन, बीच में चेंजेस कैसे हुए, ये सारी चीज़ें वो डॉक्यूमेंटेशन रख लेते हैं। तो लाइब्रेरी मैनेजमेंट सॉफ्टवेयर अगर आपके पास है तो आपका काम आसान हो जाएगा। ऑटोमेटेड चेंज कंट्रोल सॉफ्टवेयर क्या होता है, उसमें क्या होता है, अनऑथराइज्ड प्रोग्रामिंग चेंजेस भी नहीं आते हैं। और ये ज़रूरी तब है जब सिस्टम एडमिनिस्ट्रेटर का रोल्स वेल डिफाइंड नहीं। कई कम कंपनीज होती है उसमें सिस्टम एडमिनिस्ट्रेटर, प्रोग्रामर्स, इनके रोल डिफाइंड नहीं होते, तो यहाँ पर चेंज कंट्रोल सॉफ्टवेयर होना बहुत ज़रूरी है। तो चेंज कंट्रोल सॉफ्टवेयर है तो ऑपरेशनल पर्सनल पर रिस्पॉन्सिबिलिटी कम हो जाती है, वो सॉफ्टवेयर मैनेज कर लेता है सारी चीज़ें। चेंज को माइग्रेशन करना है, चेंज को मैनेज करना है, वो सारा वो कर लेता है, रिकॉर्ड रखना है, लॉग रखना है, सारे चीज़ उसके पास होती है। कोई भी चीज़ देखनी है उस सॉफ्टवेयर को देखो और आपको पता चल जाएगा। इसके बाद आपका सिस्टम डॉक्यूमेंटेशन को कंटिन्यूसली अपडेट करते रहना पड़ेगा। अगला टॉपिक जो हमारी स्टडी कहती है वो कहती है सिस्टम डॉक्यूमेंटेशन का कंटिन्यूस अपडेशन होना चाहिए। अगर आप इफेक्टिवली किसी सिस्टम को मेंटेन करना चाहते हो तो डॉक्यूमेंट को current version of software record करना चाहिए। तो आपको क्या देखना है, टाइम और अदर रिसोर्सेज के कंस्ट्रेंट्स देखने, टी डी एस प्रोसीजर्स देखने, कौन सी चीज़ें अपडेट हुई हैं वो सारी चीज़ें देखनी है। और जो हमारी स्टडी में एक डॉक्यूमेंट्स की लिस्ट दी गई है, इंडिकेटिव लिस्ट दी गई है कि क्या क्या चीज़ें अपडेटेड रखनी चाहिए। तो सिस्टम मैनुअल आपको अपडेट करना होगा। उसमें क्या होगा, input screens, output screen, program specification, flow charts, decision table, decision trees, narrative होते हैं प्रोग्राम लॉजिक के कि क्यों है ये प्रोग्राम लॉजिक, क्या बता रहा है, data dictionary, entity relationship diagram होते हैं, ऑब्जेक्ट डायग्राम होते हैं, डेटा फ्लो डायग्राम होते हैं। और यूज़र मैनुअल है तो डेटा एंट्री प्रोसीजर क्या है, बैच ऑपरेशन प्रोसीजर क्या है, और करंट वर्जन डॉक्यूमेंटेशन का बैकअप साइट्स में अवेलेबल होना चाहिए। यानी कि कंटिन्यूअस अपडेट करना है सिस्टम डॉक्यूमेंटेशन को। और अगर सिस्टम डॉक्यूमेंटेशन को आप अपडेट कर रहे हो तो पुराना डॉक्यूमेंटेशन तो होना ही चाहिए, नया डॉक्यूमेंटेशन भी होना चाहिए। कई बार क्या होता है, टाइम और रिसोर्स कंस्ट्रेंट होता है, तो कई बार आप क्या करते हो, प्रोग्राम को अपडेट नहीं करते हो और वहाँ पर प्रॉब्लम हो जाती है।
मतलब अगर प्रोग्रामर छोड़ के चला गया, अगला प्रोग्रामर आया, उसको पता ही नहीं, उसको प्रॉब्लम हो रही है। अगर डॉक्यूमेंटेशन अपडेटेड है तो कोई किसी को प्रॉब्लम नहीं होती है। तो डॉक्यूमेंट अगर आपको अपडेट करना है तो सिस्टम मैनुअल और यूजर मैनुअल को अपडेट करना पड़ेगा। सिस्टम मैनुअल में इनपुट स्क्रीन होगा, आउटपुट रिपोर्ट्स होंगी, प्रोग्राम स्पेसिफिकेशंस होंगे, उनको अपडेट करना पड़ेगा। इनपुट स्क्रीन जो जिस स्क्रीन से इनपुट कर रहे हैं वो चेंज होगा। तो पुराना इनपुट स्क्रीन क्या था, नया इनपुट स्क्रीन क्या था। अगर उसने यूज़र ने बोला कि यार ये भी इनपुट करना था तो नया इनपुट स्क्रीन क्रिएट करना पड़ेगा। आउटपुट स्क्रीन अगर उसको आउटपुट ज़्यादा चाहिए था, उसने कहा कि जी ये रिपोर्ट भी आनी चाहिए, तो आउटपुट स्क्रीन चेंज होगा। पुराना आउटपुट स्क्रीन क्या था, नया आउटपुट स्क्रीन क्या था, प्रोग्राम की स्पेसिफिकेशन क्या चेंज हुई, flow chart, decision table, decision tree, कहाँ से कहाँ डेटा फ्लो कर रहा था। तो फ्लो चार्ट चेंज होंगे किस, क्योंकि अगर आप एडिशनल प्रोसेसेस बना रहे हो तो डेटा कैसे फ्लो कर रहा है वो भी चेंज होगा। डिसीजन टेबल्स चेंज होंगी, अगर डिसीजन टेबल आपने बना रखी, डिसीजन ट्री बना रखे हो तो वो चेंज होंगे क्योंकि लॉजिक चेंज हो जाएगा या एडिशनल लॉजिक होगा। तो प्रोग्राम लॉजिक का नैरेटिव भी चेंज होगा और वो आपको प्रोग्राम लॉजिक नैरेटिव भी बनाना पड़ सकता है जो चेंज है। डेटा डिक्शनरी में चेंज आएगा, किस तरह से डेटा रखना है, एडिशनल डेटा रखना है। मालूम पड़ा आपने रिकॉर्ड्स में एक और लाइन इंसर्ट कर दी, आपको डेटा को और यूज़फुल बनाना है, आपको और इन्फॉर्मेशन की ज़रूरत पड़ गई। आपने कहा जी पैन नंबर, आधार कार्ड भी आ गया मार्केट में, तो आपने कहा एम्प्लॉई के रिकॉर्ड में आधार कार्ड भी ऐड होना चाहिए। Entity relationship diagram, object diagram, data flow diagram और यूज़र मैनुअल भी आपको चेंज करना पड़ेगा। डेटा एंट्री के प्रोसीजर क्या हैं, डेटा एंट्री स्क्रीन तो चेंज करनी ही पड़ेगी, इनपुट स्क्रीन तो चेंज करनी पड़ेगी, डेटा एंट्री के प्रोसीजर्स चेंज करने पड़ सकते हैं क्योंकि एडिशनल इन्फॉर्मेशन आनी है। तो एडिशनल इन्फॉर्मेशन लाने के लिए सही तरीके से आए, गलती ना हो, तो डेटा एंट्री प्रोसीजर्स चेंज करने कर सकते हैं। Batch operating operation procedure change करने पड़ सकते हैं। नए बैच स्टार्ट हो गया इन्फॉर्मेशन के लिए, बैच वाइज इन्फॉर्मेशन आ रही है, तो बैच ऑपरेटिंग प्रोसीजर्स भी आपको चेंज करने पड़ेंगे। तो ये सब चेंज होगा, पुराना क्या था, नया क्या था, ये आपको डॉक्यूमेंट करना पड़ेगा। और current version of documentation available होनी चाहिए, पुरानी वर्जन भी अवेलेबल होनी चाहिए, बैकअप साइट्स में होनी चाहिए दोनों। बैकअप साइट्स के बारे में आगे डी आर पी करके चैप्टर है, डिजास्टर रिकवरी प्लानिंग, उसमें पढ़ेंगे। तो बैकअप साइट्स में अवेलेबल होनी चाहिए ताकि अगर कहीं पर कोई प्रॉब्लम आ गई और डिलीट हो गया तो बैकअप साइट में करंट वर्जन अवेलेबल हो। Thanks.